Hello student, welcome to SJ academy. आज हम आपके लिए प्रैक्टिस लाए हैं। इससे पहले मैंने आपको वादा किया था कि जैसे ही हमारा फैक्टर पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा पूरा, तो उस पर मैं आपको जितना हो सके पॉसिबल उतने ज़्यादा क्वेश्चन करा दूंगा, ताकि आपको आने लग जाए क्वेश्चन को कैसे टच करते हैं, क्वेश्चन को कम से कम समय में करना है तो हम कैसे करते हैं। ठीक है, तो फिलहाल हम लोगों ने इधर के सारे टॉपिक पे बात कर लिए थे। ठीक है, इधर के हम लोग सारे टॉपिक को कवर कर चुके हैं। ठीक है, और इधर भी हम लोगों ने factor and multiple, find number of factor, find sum of factor, even odd दोनों पढ़ लिया, number of perfect square, perfect number, perfect square factor, perfect cube factor, product factor, product के बारे में या फैक्टर के बारे में सारा कंटेंट हम लोगों ने अच्छे से कवर कर लिया। तो मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि जैसे ही हमारा ये फैक्टर बेस पर सारा कंप्लीट हो जाएगा तो 1 2 3 जितने वीडियो में पॉसिबल हो सके उतने ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपको क्वेश्चन करा दूँ, अच्छे लेवल करा सकूँ, ताकि आपको अच्छा लगे कि हाँ इतना कंटेंट पढ़ने के बाद भी प्रैक्टिस सेशन भी मिल रहा है, तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा आपको। ठीक है, चलो तो कोशिश करते हैं कि आज हम इस पर बेस पर सारा प्रैक्टिस करते हैं और धीरे धीरे समझने की कोशिश करते हैं क्वेश्चन को कैसे टच करते हैं। ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर अपने पहले से। चलो देखते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि find the number of factor of 200, 200 के गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करें। तो आपसे एग्जामिनर ये पूछना चाह रहा है कि आप ये बता दो कि 200 के फैक्टर कितने होंगे, ना तो सम पूछ रहा है ना तो प्रोडक्ट, केवल नंबर ऑफ फैक्टर पूछ रहा है। तो मैंने आपको सिखाया था कि अगर आपको नंबर ऑफ फैक्टर निकालने हैं 200 के, तो आप प्राइम फैक्टरेशन करना चालू करो। तो 100 इंटू हम 2 कर सकते हैं, फिर 10 इंटू 10 इंटू 10 इंटू 2 कर सकते हैं, फिर 5 इंटू 2 इंटू 5 इंटू 2 इंटू 2 ऐसे कर सकते हैं, फिर 2 की पावर 3 इंटू 5 का स्क्वायर हम ये कर सकते हैं। फिर जैसे ही आपसे एग्जामिनर ने पूछा कि आपको नंबर ऑफ फैक्टर बताने हैं, यानी कि टोटल नंबर ऑफ फैक्टर पूछा है, ना कि इवन पूछा है ना तो ऑड पूछा है। ठीक है, तो आप बोलोगे जितने भी पावर होंगे एक बढ़ा दोगे आप, जितने भी पावर होंगे आप एक बढ़ा के मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा। और जैसे ही 12 आ जाएगा तो ऑप्शन हो जाएगा option number D, option number D आपका आंसर हो जाएगा। तो 200 के फैक्टर जो है आपके कितने बन जाएंगे, तो आप बोलेंगे 12 बन जाएगा। ठीक है, चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, फिलहाल ही आपको आ गया होगा। ठीक है, चलो तो दूसरा क्वेश्चन पर अगर हम बात करें तो एग्जामिनर आपसे पूछना चाह रहा है कि भैया ऐसा है कि आप बता दो find the number of factor of 7200, यानी कि 7200 के आपको नंबर ऑफ फैक्टर बताना है। तो फैक्टर पूछ रहा है केवल, तो आपको केवल फैक्टर बताने में कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे आपको सिर्फ 7200 के गुणनखंडों की संख्या पूछ रहा है। ठीक है, चलो तो देखते हैं 7200 को अगर हम तोड़ना चाहते तो हम कैसे तोड़ सकते हैं। तो 100 इंटू 72, फिर आप 10 इंटू 10 इंटू 36 इंटू आप 2 कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। फिर आप चाहो तो 5 इंटू 2 इंटू 5 इंटू 2 कर सकते हो। फिर आप चाहो तो 6 इंटू 6 इंटू 2 कर सकते हो, ठीक है। अगर आप चाहो तो 2 कितनी बार आए, आप ध्यान से देखो यहाँ पर एक बार और अगर आप देखो तो 6 को अगर आप चाहो लिखना चाहो, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ डिटेल में तो आप समझना केवल, ठीक है। तो 3 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 2, फिर आप यहाँ से काउंट करो कि 2 कितनी टाइम्स आया, तो आप बोलोगे एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार और 5 बार। 2 की पावर कितनी बार आया, 5 बाई 3 की पावर 3 कितनी टाइम्स आ चुका है, तो आप बोलोगे 3 जो एक बार और दो बार, 3 की पावर 2। 5 कितनी बार आया, तो आप बोलोगे 5 भी कितनी बार आया, आपके लिए 2 बार आया। एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है कि आपको बताना है नंबर ऑफ फैक्टर, आपको बताने हैं नंबर ऑफ फैक्टर, गुणनखंडों की संख्या बताना है बस केवल, और कुछ नहीं पूछ रहा है। चलो तो आप यहाँ क्या करेंगे, नंबर ऑफ फैक्टर निकालेंगे, जो पावर होता है एक प्लस कर दोगे तो 6 आ जाएगा, फिर यहाँ 2 है एक प्लस कर दोगे तो आपका 3 आ जाएगा, फिर यहाँ देखेंगे 2 है एक प्लस कर देंगे तो 3 आ जाएगा। आप इसे मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, 54। तो आप बोल सकते हो 7200 के जो नंबर ऑफ फैक्टर होंगे वो कितने हो जाएंगे, 54। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल आराम से समझ में आ रहा होगा। अगर आपने पूरा वीडियो फैक्टर के अच्छे से देखे होंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत आराम से पूरा डिटेल में समझाया गया है, ठीक है। ये सारे एग्जाम के क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो तो एग्जामिनर चाह रहा है कि आप ये बताइए कि यहां पर पूछना चाह रहा है, चलो find the number of divisor. Actually आप यहां से एक चीज जान जाना कि डिवाइजर को ही हम लोग फैक्टर बोलते हैं, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होना, डिवाइजर को ही फैक्टर बोलते हैं और इन दोनों को हिंदी में बोलते हैं गुणनखंड, ठीक है। तो आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, डिवाइजर पूछे फैक्टर पूछे बात वही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो तो 544 के उन भाजक की संख्या ज्ञात कीजिए 3 से क्या हो बड़े हो, मतलब find the number of divisor of 544 that are greater than 3। तो सबसे पहले आप टोटल फैक्टर आप निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं, 3 से बड़े होंगे बाद में देख लेंगे। तो आप पहले टोटल फैक्टर निकाल लो। टोटल फैक्टर अगर हमें निकालना है 544 का तो आपको टेबल आनी चाहिए, तो आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, 17 से हम तोड़ते हैं इसको, तो 17 से अगर आप तोड़ेंगे तो इंटू कितनी बार में जाएगा, 32, ठीक है। फिर अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पर तो 32 को अगर आप चाहो तो 2 इंटू यहाँ पे और छोटा सा कर सकते हो आप इसे 16 इंटू 2 लिख सकते हो, और 16 को आप 2 की पावर 4 इंटू आप 2 लिख सकते हो, मतलब टोटल 2 की पावर आप 5 लिख सकते हो। 2 की पावर 5 को हम 32 आराम से बोल सकते हैं। फिर आप यहाँ लिख सकते हो 17 इंटू 2 की पावर 5। तो फिलहाल यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। चलो फिर आपसे एग्जामिनर ये पूछना चाह रहा है कि आपको नंबर ऑफ फैक्टर निकालना है, तो आप बोलोगे नंबर ऑफ फैक्टर निकालने के लिए पावर अगर 1 है तो आप 2 कर दोगे, पावर अगर 5 है तो आप एक बढ़ा के 6 कर दोगे। तो आपके ऐसे फैक्टर कितने आ गए, 12 आ गए। कितने आ गए, 12। लेकिन एग्जामिनर कह रहा है कि 3 से बड़े जितने हो, देखो किस एग्जाम में आया, CAT में आया है, ठीक है ना। तो पूछा 3 से बड़े जितने फैक्टर हो आप उसको केवल बताइए।
तो हमने कहा देखते हैं, चलो देखो, अगर मुझे निकालने कोई कहे कि 544 के फैक्टर क्या क्या होंगे, तो आप बोलो एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, ये 3 से नहीं कटेगा। 3 से कटने का मतलब ये है कि पूरी संख्या को जोड़ने पर 3 का मल्टीपल आना चाहिए। तो आप बोलोगे 5 4 9 4 13, और 13 जो है वो कभी 3 से नहीं कटता। तो आप बोल सकते हो, आप आराम से बोल सकते हो कि 544 के जो फैक्टर होंगे वो 3 कभी हो ही नहीं सकता। तो एग्जामिनर बोला कि 3 से बड़ी पूछा है आपसे, तो 3 अगर नहीं हो सकता तो इसको हम लेंगे ही नहीं, इसको हम बिल्कुल नहीं लेंगे ना, हम नहीं लेंगे। इससे आगे आने वाले जितने भी फैक्टर होंगे वही आपके क्या होंगे, आंसर होंगे, वही क्या होंगे आपके आंसर होंगे। तो आप बोलोगे इसके पहले कितने आ रहे हैं, तो 2 आ रहे हैं। तो 3 से बड़ा पूछ रहा है तो 3 से पीछे कितने आ रहे हैं, तो आप बोलोगे 2 आ रहे हैं। 2 ऐसे फैक्टर है जो 3 से छोटे हैं, तो आपके टोटल अगर 12 आ रहे हैं तो आप 2 उसमें लेस कर दोगे, जो बचेगा 10, तो 10 जो है आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो 10 जो है 3 से बड़े 544 यानी 544 के फैक्टर है। ठीक है, चलो आराम से आया होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो तो आप भी घर पे करिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, आप बिल्कुल करेंगे आराम से आएगा, बहुत हार्ड नहीं है। ठीक है, कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, संघर्ष जीवन में बहुत ज़रूरी है, बिना संघर्ष के ना आप कभी कुछ सीख सकते हैं ना आप कुछ पा सकते हैं। तो संघर्ष आपको करना ही पड़ेगा, चाहे आप हंस के कर लीजिए, चाहे आप रो के कर लीजिए, चाहे आप हमारे साथ कर लीजिए, चाहे आप हमारे बिना कर लीजिए, संघर्ष तो आपको करना ही पड़ेगा। ठीक है, चलो चलो तो पूछा find the number of even factor of 250। तो 250 के आपके इवन फैक्टर पूछ रहे हैं, तो आपको मैंने बोला सबसे पहले इवन फैक्टराइजेशन करेंगे आप, तो 10 इंटू कितना आएगा 25। इसको आप चाहो तो 2 इंटू 5 लिख सकते हो, और आप इसे चाहो तो 5 का स्क्वायर लिख सकते हो। फिर आप चाहो तो 2 इंटू 5 की पावर कितना आएगा 3, और यहाँ से 1 आ जाएगा। तो आप कहोगे इवेंट फैक्टर निकालने के लिए मैंने आपको वीडियो में अच्छे से बताया था कि जैसे एग्जामिनर आपसे इवेंट फैक्टर पूछे आपको क्या करना है, 2 के पावर होना बहुत ज़रूरी है। अगर 2 के पावर वहाँ नहीं है तो आप समझ जाना इवेंट फैक्टर आएगा ही नहीं। लेकिन यहाँ पे 2 की पावर 1 है, इसका मतलब इवेंट फैक्टर यहाँ पे आया है, यहाँ पे क्या है आया। तो आप बोलोगे, तो मैंने आपको बताया था कि जैसे आपको इवेंट फैक्टर निकालना है, इवेंट फैक्टर, यही तो एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है कि आपको यहाँ पे इवेंट फैक्टर बताना है। क्या बताना है, नंबर ऑफ इवेंट फैक्टर कितने होंगे आपको ये बताना है। तो 2 की पावर 1 अगर आप कॉमन ले लोगे तो अंदर केवल 5 की पावर 3 बचेगा, यही तो बचेगा। फिर आप बोलोगे, यहाँ पर मैंने ये बताया कि जैसे 2 पावर 1 बाहर आप कॉमन ले लेंगे तो अंदर जो पावर बचती है और जितने बचते हैं सबको बढ़ा दीजिए, सबको क्या करिए बढ़ाइए। तो 3 से 1 बढ़ा दोगे तो कितना आ जाएगा, तो आप बोलोगे 4। कोई और तो है नहीं जिसे मल्टीप्लाई कर सके, इसलिए नंबर ऑफ फैक्टर जो आ जाएंगे वो कितने आ जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी आपके जो फैक्टर हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे 4। ठीक है, चलो तो अगला क्वेश्चन देखते हैं समझने के लिए। चलो बहुत हार्ड नहीं है, आप देख रहे हैं ना, अगर कैलकुलेशन अगर ईजी है तो आप आराम से कर लेंगे, इतना भी हार्ड नहीं कि आपसे ना हो सके, ठीक है। चलो तो फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो, the number of odd factor in 4500, कह रहा है 4500 में आपको विषम गुणनखंड बताने हैं, आपको बताने हैं ऑड फैक्टर। सम नहीं पूछ रहा है, केवल नंबर ऑफ फैक्टर पूछ रहा है। आप बोलो 4500 अगर मैं तोड़ूं तो क्या 100 इंटू 45 नहीं कर सकता? 100 को अगर आप चाहो तो बार बार आ रहा है 100 को आप चाहो तो एक बार समझ लो 2 का स्क्वायर इंटू 5 का स्क्वायर नहीं लिख सकता। 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 4, और 5 का स्क्वायर हो जाएगा 25। आप मल्टीप्लाई करोगे तो 100 ही तो आएगा। तो आप चाहो तो 100 को 2 का स्क्वायर इंटू 5 का स्क्वायर आप लिख सकते हो। चलो तो 2 का स्क्वायर इंटू 5 का स्क्वायर ये लिख लिया। 45 को चाहो तो 9 इंटू आप क्या लिख सकते हो 5, ठीक है। फिर 9 को आप क्या लिख सकते हो, 9 को आप चाहो तो 3 का स्क्वायर लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो 2 का स्क्वायर इंटू 5 दो बार यहाँ है और एक बार यहाँ है, तो 5 की पावर 3 हो जाएगी। क्योंकि मैंने बताया था जब बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, लेकिन मल्टीप्लाई में, सिर्फ मल्टीप्लाई में अगर बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाती है, ठीक है। चलो तो आप बोलोगे यहाँ पे 9 को क्या लिख सकते हैं हम लोग, 3 का स्क्वायर, तो हमने 3 का स्क्वायर लिख दिया। फिर आपसे पूछ रहा है कि आप ऑड फैक्टर आपको केवल बताना है, तो मैंने आपको बताया था कि जैसे ही ऑड फैक्टर पूछे तो इवन फैक्टर आने ही मत दो, इवन से आप मल्टीप्लाई नहीं होने दोगे तो ऑटोमेटिक जो फैक्टर आएगा वो हमेशा आपको ऑड आएगा। तो आप इस वाले पोर्शन इवन को भूल जाओ ना, जैसे आप इसे भूल जाओगे तो आपको ऑड फैक्टर पूछ रहा है एग्जामिनर, ठीक। चलो तो आप बोलोगे 3 है तो आप 4 लिख लोगे, 2 है तो आप 3 लिख लोगे, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा 12। तो ऑप्शन नंबर सी जो आपका यहाँ पे 12 दिया है यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो बहुत आराम से आ रहा है, बिना गलतियों के आ रहा है। जो मैंने सिचुएशन बताई, जो मैंने कंटेंट दी, जो मैंने आपको सिखाया वो बहुत बढ़िया था। आपको देखो आंसर आ रहा है आराम से, ठीक। चलो तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। चलो प्रैक्टिस सेशन है तो ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, आराम से समझने की कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट को हम कवर कर सकें, ठीक है। चलो एग्जामिनर पूछ रहा है find the sum of factor of 169। अब आपसे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, सम पूछ रहा है। सम मतलब होता है योग, आपसे पूछ रहा है कि जोड़िए 169 के जितने फैक्टर होंगे आप उसे जोड़ दीजिए। तो आप बोलोगे 169 को अगर चाहो, सेम ही मैंने वीडियो में भी एग्जांपल लिया हुआ था पहले, आप चाहो देख सकते हो। 169 को आप चाहो तो 13 इंटू 13 लिख सकते हो, पावर 1 1 है। आप बोलोगे पावर अगर बेस अगर सेम है तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है, ठीक है। फिर अगर आप चाहो तो आपसे एग्जामिनर यहाँ कुछ नहीं पूछ रहा है, ये कह रहा है कि आप 169 के फैक्टर को जोड़ दीजिए। तो मैंने कहा अगर इसको जोड़ना ही है तो आप क्या करोगे, इसको लिख सकते हो ना, 13 की पावर 0 प्लस 13 की पावर 1 प्लस और 13 की पावर 2 तक जाएंगे। इसके आगे कुछ तो है ही नहीं, इसके आगे कुछ नहीं। तो आप बोलोगे 13 की पावर 0 क्या, दुनिया के किसी भी नंबर का पावर अगर 0 है तो हमेशा वैल्यू क्या होगी, 1 होगी। किसी का भी पावर आप 0 बोलेंगे तो हमेशा क्या वैल्यू होगी, 1। तो आप बोलोगे ये 1 हो जाएगा, ये 13 हो जाएगा, ये 169 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 169। आप इन सबको जोड़ दोगे तो सम ऑफ फैक्टर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, सम ऑफ फैक्टर आ जाएगा। लेकिन इसमें बिल्कुल नहीं पूछा कि इवन निकालो कि ऑड निकालो, तो आप टोटल निकालो सिर्फ। तो आप अगर इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 169 में अगर आप 14 जोड़ देंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, चलो 8 1, तो 183 जो है आपका आंसर आ जाएगा। आराम से हम लोगों ने समझा, ठीक है। चलो तो 183 जो है अब आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्या निकाला मैंने, सम ऑफ फैक्टर निकाला, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो अगला क्वेश्चन समझने की कोशिश करते हैं हम। Find the sum of factor of 60। फिर एग्जामिनर कह रहा है कि आप 60 के फैक्टर बताइए, 60 के फैक्टर के आप सम बता दीजिए। तो आप चाहो तो इसे 10 इंटू 6 लिख सकते हो, फिर 2 इंटू 5 इंटू 2 इंटू आप 3 लिख सकते हो। 2 की पावर 2 इंटू 3 इंटू 5 आपका यही तो बना फैक्टर, यही तो बना ना प्राइम फैक्टराइजेशन। फिर आपसे बोल रहा है सम बता दो। सम बताने का मतलब क्या है ना, तो इवन पूछ रहा है तो ऑड पूछ रहा है, तो आप क्या करोगे, 2 की पावर 0 प्लस 2 की पावर 1 प्लस 2 की पावर 2 तक चले जाओगे। फिर आप देखोगे 3 की पावर 0 प्लस 3 की पावर 1 तक आप चले जाओगे। फिर आप 5 की पावर 0 प्लस 5 की पावर 1 तक जाएंगे। फिर आप देखें किसी भी वैल्यू की पावर अगर 0 तो वैल्यू 1 होती है, 2 की पावर 1 हमेशा 2 होगी, फिर ये 4 हो जाएगा, फिर ये 1 हो जाएगा, ये 3 हो जाएगा और ये 1 हो जाएगा और ये 5, क्योंकि 3 की पावर 1 हमेशा 3 होगा, 5 की पावर 1 हमेशा क्या होगा, 5 होगा। चलो ठीक है, चलो इसको आप जोड़ेंगे तो 7 आ जाएगा, फिर इसको जोड़ेंगे तो 4 आ जाएगा और इसको जोड़ेंगे तो 6 आ जाएगा। अगर आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, तो आप बोलेंगे 168। कैसे, देखो 6 4 ज़ा 24 और 24 को अगर आप मल्टीप्लाई कर देंगे 7 में तो ऑटोमेटिक कितना आ जाएगा, 6 4 ज़ा 28 और 7 2 ज़ा 14 और 14 2 कितना आ जाएगा 60। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो 168 है, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए ऑप्शन नहीं दिया गया फिलहाल इसमें, बाकी आपको पीडीएफ जब मिलेगी तो विदाउट ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको पूरा ऑप्शन मिलेगा वहाँ, ठीक है। क्वेश्चन देखते हैं, ये आपको आ ही गया होगा, चलो ठीक है। तो ये क्वेश्चन कैसे टेस्ट किया है हमारे टाइपराइटर ने, देखो ठीक, हमारे टाइपराइटर थोड़ा सा अजीब है मगर ठीक है। चलो तो देखते हैं क्या है अगला क्वेश्चन हमारा। चलो देखो, find the sum of the sum of divisor of 144 and 160। CAT exam का आया हुआ क्वेश्चन है तो अब आराम से समझना। 144 और 160 के जो भाजक के योगों का योग बताइए। मतलब पहले तो आपको 144 और 160 के सम ऑफ फैक्टर निकालने हैं, फिर अलग अलग सम ऑफ फैक्टर निकाल के दोनों को जोड़ना, यही हमारा आंसर है। जैसे समझने की कोशिश करते हैं, चलो देखो क्वेश्चन थोड़ा छोटा करते हैं, आपको दिख रहा होगा। चलो देखो, तो पहले हमें 144 के सम ऑफ फैक्टर निकालने, जो आपको पता है 12 का स्क्वायर होता है। फिर 12 को अगर आप चाहो तो 3 इंटू 4 का होल स्क्वायर आप ये लिख सकते हो। फिर 3 इंटू, मैंने पहले ही बताया था आपको, मान लो कि a into B का अगर पावर होल में अगर दिया हो बाहर 3, तो आप इसे a का क्यूब प्लस b का क्यूब बोल सकते हो, a का क्यूब इंटू b का क्यूब आप बोल सकते हो। मल्टीप्लाई केस में देखना, प्लस के केस में बिल्कुल मत देखना इस चीज़ को, ठीक है। तो आप अगर चाहो तो 3 का स्क्वायर लिख सकते हो आप, फिर यहाँ आप चाहो तो 4 का स्क्वायर लिख सकते हो। फिर आप चाहोगे कि 4 का जो स्क्वायर है वो ऑलरेडी जो 4 होता है वो 2 का स्क्वायर होता है, 2 का स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं। फिर हम चाहें 2 की पावर 4, क्योंकि बचपन में आपने इस चीज़ को देखा होगा कि मान लो अगर 2 की पावर 2 और उसका भी पावर अगर 2 दिया है तो ये एक्चुअली ब्रैकेट के बाहर है तो मल्टीप्लाई हो जाता है 2 की पावर 4। ये मल्टीप्लाई होता है, ऐड मत करना। ऐड केवल इस सिचुएशन में होता है कि जब मान लो बेस केवल सेम हो, बेस सेम हो और ऐसे लिखा हो तब 2 की पावर 3 लिख देते हैं, लेकिन अगर ब्रैकेट के ऊपर है तो हम उसे मल्टीप्लाई कर देते हैं। आपको इस समझ में आ गया होगा, चलो ठीक है। चलो तो इसको अगर हम चाहें तो 3 का स्क्वायर इंटू 2 की पावर 4 लिख सकते हैं, जैसे मैंने वहां आपको बताया, ठीक है। फिर आप देखोगे सम ऑफ फैक्टर पूछा एग्जामिनर ने इसका, तो आप आराम से बोलोगे 3 की पावर 0 प्लस 3 की पावर 1 प्लस 3 की पावर 2 तक गए। फिर आप देखो 2 की पावर 0, 2 की पावर 1 प्लस 2 की पावर 2 प्लस 2 की पावर 3 प्लस 2 की पावर 4 तक हम चले गए, ठीक है। यही तो पूछा है ना कि sum of the sum of divisor, यानी कि पहले तो हमें फैक्टर सम ऑफ फैक्टर निकालना है, दोनों के अलग अलग, फिर दोनों को जोड़ देना, यही चीज़ तो करना है। फिर आप बोलोगे 3 के स्क्वायर 9, 3 के पावर 1 3 हो जाएगा 1, तो 1 प्लस 1 प्लस 3 प्लस 9 आप इसको जोड़ दोगे तो ये आ जाएगा 13। इसको मल्टीप्लाई में रखो आप, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। फिर आप इसको चाहोगे तो 16 बन जाएगा, ये 8 बन जाएगा, ये 4 बन जाएगा, ये 2 बन जाएगा और ये 1 बन जाएगा। फिर आप इसको भी जोड़ दोगे तो 16 8 24 4 28 2 30 और 1 31, 31 आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलो कैसे फिर से देख लेते हैं एक बार ऐड करके, 16 8 24 28 30 31, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको कितना आएगा, 13 1 ज़ा 13 और 13 3 ज़ा 39, 39 और एक क्या हो जाएगा 40। तो आप आराम समझ में आएगा कि जो इसका सम आया होगा वो 403 आया होगा। फिर ऐसे हमको किसका सम निकालना है, तो आप बोलोगे अब हमें सम निकालना है 160 का, तो 160 का सम निकालना है तो आप बोलोगे 10 इंटू हम क्या लिख सकते हैं 2 की पावर 4, क्योंकि आपको पता है कि 16 को अगर हम चाहें तो 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 यानी कि 2 की पावर 4 हम डायरेक्ट लिख सकते हैं इस चीज़ को। फिर आप चाहोगे तो 5 इंटू 2 इंटू 2 की पावर 4, फिर आप चाहो तो 5 इंटू 2 की पावर 5 आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। फिर इसका अगर मुझे सम निकालना है, मैं समझा रहा हूँ आपको तो समझो आप, 5 की पावर 0 प्लस 5 की पावर 1 हम एक ये ले लेंगे। फिर आप इसको चाहे तो 2 की पावर 0 प्लस 2 की पावर 1 प्लस 2 की पावर 2 प्लस 2 की पावर 3 प्लस 2 की पावर 4 प्लस 2 की पावर 5 हम ये लिख सकते हैं। फिर आप इसको देखोगे तो ये बन जाएगा 6 5 1 5 1 कितना हो जाएगा 6 इंटू में। फिर आप इसको चाहोगे तो ये आपका बनेगा 32, फिर आपका 16 बनेगा, फिर आपका 8 बनेगा, फिर आपका 4 बनेगा, फिर आपका 2 बनेगा, फिर आपका 1, ये बन जाएगा, ठीक है। फिर अगर आप इसको चाहो लिखना, चलो समझो, चलो समझना, ठीक है। फिर अगर आप इसको लिखना चाहें आराम से तो आप चाहोगे सर ये तो 6 हो गया, फिर इसको आप जोड़ोगे तो वैसे भी आप अभी तक 1 से लेकर 16 तक जोड़े 31 तो आया ही था, तो 1 से 16 तक 31 तो आएगा ही आएगा, 32 और जोड़ दोगे तो 63 आ जाएगा, ठीक है। इसको अगर आप जोड़ दोगे या मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा ये, तो आप बोलोगे 6 18 का 8, 6 36 और 1 कितना हो जाएगा 37, तो 378 तो ये आ गया, ठीक है। चलो समझो इस चीज़ को, चलो देखो 378 तो ये आ गया और 403 ये आ गया। अगर आप इन तीनों को जोड़ दें या दोनों को अगर हम जोड़ दें, यही तो पूछ रहा है ना कि 144 का, सॉरी देखो चलो 144 का और 160 का, इनका पहले सम निकाल लो दोनों का, फिर दोनों को जोड़ दो, तो इसका सम कितना आया 403, इनका सम आया 378। अगर मैं दोनों को जोड़ दूं 403 प्लस 378 अगर मैं जोड़ दूं तो मेरा आंसर आएगा 781। 781 आराम से मेरा आंसर आ जाएगा। तो आप आराम से बोल सकते हैं कि ऑप्शन नंबर बी जो इसका क्या है आंसर है, आराम से आप बोल देंगे कि sum of the sum of factor क्या हुआ 144 160 का, तो 781 आपका आंसर हो गया। तो फिलहाल आपको आराम समझ में आया होगा, ठीक है। तो धीरे धीरे समझिएगा, आराम से आ जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट। चलो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे। चलो बोल रहा है find the sum of the sum of even divisor of 96 and sum of odd divisor of 360। इसका मतलब ये है, एग्जामिनर पूछ रहा है कि एक 96 के पहले तो इवन सम निकाल लो आप, फिर 3600 के आपको ऑड के सम निकालना है, फिर उनको आपस में जोड़ देना है। चलो सबसे पहले 96 का निकालने की कोशिश करते हैं। 96 को अगर आप चाहो तो हम क्या लिख सकते हैं, आप बताओ, किसी का मल्टीप्लाई है बोलो, तो आप बोलोगे 16 इंटू 6। 16 इंटू 6 क्या होता है, 16 इंटू 6 आपका 96 होता है। फिर 16 को आप चाहो 2 की पावर 4 इंटू 2 इंटू 3 लिख सकते हो, फिर 2 की पावर 5 इंटू 3 की पावर 1 आप ये लिख सकते हो। फिर अगर आपको इसका सम चाहिए, अरे यही तो चाहिए ना आपको, इसका सम चाहिए आपको, चलो इसका अगर आपको सम चाहिए तो आप इसको जोड़ोगे। और प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि 2 की पावर 5 को हम डायरेक्ट लिख सकते हैं 63, तो आप फिर यही चीज़ यहाँ पे लिख देना आराम से। चलो तो 2 की पावर ये क्या हो जाएगा 63 हो जाएगा। आप इसको चाहो तो 3 की पावर 0 प्लस 3 की पावर 1 में फॉर्म में तोड़ेंगे, तो 63 इंटू ये आ जाएगा 4, तो 4 3 12 हो जाएगा, 24 और 1 25, इसका तो 252 आ गया। लेकिन एक बात बताओ, जो आप निकाले हैं ये निकाल दिए हैं, आप क्या निकाले हैं टोटल सम ऑफ फैक्टर। लेकिन एग्जामिनर जो आपसे पूछ रहा है sum of even factor, sum of क्या पूछ रहा है इवन फैक्टर, तो सम ऑफ इवन फैक्टर कैसे निकलेगा, तो आप बोलेंगे 2 की पावर 1 बाहर ले लेंगे, तो 2 की पावर 0 प्लस 2 की पावर 1 प्लस 2 की पावर 2 प्लस 2 की पावर 3 प्लस 2 की पावर 4 तक जाएंगे, फिर 3 की पावर 0 प्लस 3 की पावर 1 यहाँ तक जाएंगे। फिर अगर आप इसको जोड़ेंगे तो अभी मैंने बताया 2 की पावर 4 तक अगर आप जाते हैं तो 2 की पावर 4 तक अगर जाएंगे तो ये आएगा 31। तो ये चीज़ आपको लिखना है यहाँ पे। 2 की पावर 1 बाहर कॉमन रहे तो 31 आ जाएगा, इंटू यहाँ 4 आ जाएगा। फिर आप इसे मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपका आ जाएगा 124, और बाहर अगर ध्यान से देखेंगे तो 2 की पावर 1 कॉमन है, कोई दिक्कत तो है नहीं फिलहाल यहाँ पे। देखो आप समझो फिर से, चलो तो आप बोलोगे 2 की पावर जो बाहर कॉमन थी इसको अब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा कितना आपका 248। चलो तो 96 का सम ऑफ इवन जो फैक्टर आया है वो आया है 248, लेकिन एग्जामिनर चाह रहा है आप 3600 का ऑड फैक्टर बताओ, तो 100 इंटू 6 का स्क्वायर लिख सकता हूँ, 36 आएगा ना। और 100 को अगर आप चाहो तो 2 इंटू 5 इंटू 2 इंटू 5, इसका मतलब ये है कि अगर आप चाहो डायरेक्ट लिखना है इस चीज़ को, चलो इस चीज़ को डायरेक्ट लिखना चाहो आप तो आप आराम से लिख सकते हैं 100 को, 100 को अगर आराम से चाहें तो 2 का स्क्वायर इंटू 5 का स्क्वायर लिख सकते हैं, और 36 को अगर आप चाह लें तो 6 का स्क्वायर, ठीक है। और 6 का स्क्वायर को अगर आप चाह लें तो 2 इंटू 3 का होल स्क्वायर, जो आगे जाके 2 का स्क्वायर और 3 का स्क्वायर में टूट जाएगा। यही चीज़ तो कर सकते हैं ना आप आराम से इस चीज़ को। चलो तो यही करना है, तो 2 का स्क्वायर इंटू 5 का स्क्वायर इंटू 2 का स्क्वायर इंटू 3 का स्क्वायर, यही तो बना। लेकिन एग्जामिनर जो आपसे पूछ रहा है आपको बोल रहा है कि 3600 के ऑड के सम के फैक्टर निकालना, यही तो बोल रहा है, आपको बताना है। देखो 96 के समभाजक के योग और 3600 के विषम भाजक के योग, ठीक है। तो हमको 3600 के विषम यानी कि ऑड फैक्टर के सम चाहिए, तो 2 की पावर कितनी बार आया, 4 बार आया है, 5 की पावर 2 टाइम, 3 की पावर 2 टाइम। और जैसे ही ऑड फैक्टर का सम पूछा है तो इवन आप भूल जाओ, यही तो सिखाया हूँ, इवन आप भूल जाओ। तो आप इसको लिखोगे 5 की पावर 0 प्लस 5 की पावर 1 प्लस 5 की पावर 2, ये लिख लोगे। फिर आप इसको चाहो 3 की पावर 0 प्लस 3 की पावर 1 प्लस 3 की पावर 2, आप ये लिख लोगे। फिर इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो क्या बनेगा 1 5 25, ये तो 36 31 हो जाएगा, इंटू इसको सॉल्व करोगे तो ये 9 3 12 और 1 13, ठीक है। अरे यही तो बना। इसको अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, जस्ट अभी प्रीवियस वाले मैंने बताया था आपको, देखो यहाँ शायद नहीं था, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में था, चलो कोई नहीं। इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो 13 1 जा 13 हो जाएगा, 13 3 जा 39, 140 हो जाएगा, 403 ये आ गया। फिर एग्जामिनर ये कह रहा है कि आपको जो अलग अलग निकालो, इसके इवन फैक्टर के सम, इसके ऑड फैक्टर के सम, इसको आपस में जोड़ दो, इसको क्या कर दो, आपस में जोड़ दो। और जैसे इसको हम जोड़ेंगे, चलो जैसे इसको हम जोड़ेंगे तो कितना बनेगा, 403 प्लस 248 जो आपका आंसर आ जाएगा, 8 3 11 के टर्म में आएगा तो आपका आराम से आएगा 651। चलो यूनिट डिजिट देख लिया, 8 3 11 का 1 आया तो हम आराम से बोल सकते हैं कि 651 आएगा। आप ऐड करके देख लेना, 651 आपका आंसर आएगा, मतलब ये परफेक्ट था, ये एकदम सही था, ठीक है। चलो तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, which of the following is this product of factor of 120। कह रहा है एक्चुअली ये पावर में है सब, ये सब पावर में है। चलो ये सब पावर में आंसर है। 120 की पावर 9, 120 की पावर 10, 120 की पावर 8 और 120 की पावर 6, सब पावर में आंसर है, तो आप कंफ्यूज मत होना। चलो तो 200 के 120 के जो है ना आपको क्या पूछा, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर पूछा है। मैंने आपको सिखाया था 120 के प्रोडक्ट फैक्टर पूछेगा तो आपको कुछ नहीं करना, आपको टोटल फैक्टर निकालना है। तो 10 इंटू 12 आ जाएगा, तो 2 इंटू 5 इंटू 3 इंटू 4 आ जाएगा। फिर आप चाहो तो ये 4 को आप क्या लिख सकते हो, 4 को आप चाहो तो 2 का स्क्वायर लिख सकते हो। तो इसका मतलब ये है कि जो 4 है आपका वो आपका 2 का 2 की पावर यहाँ कितना आ गया, तो 2 की पावर 3 आ जाएगा, 3 की पावर 1 आ जाएगा, 5 की पावर 1। अगर मुझे टोटल फैक्टर निकालना है, अगर मुझे टोटल फैक्टर निकालना है तो मैंने आपको सिखाया था कि आप कुछ नहीं करेंगे, बस पावर अगर जितना है उतना बढ़ाते हुए चले जाएंगे बस आप, ठीक है। चलो इसके भी एक थे दो कर लिया, तो टोटल जो फैक्टर आ गए 16 आ गए। लेकिन जैसे मैंने बोला था किसी भी नंबर का प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर निकालना है तो आप ओरिजिनल नंबर रखेंगे आप पहले, तो आप ओरिजिनल नंबर रखिए पहले। फिर मैंने कहा जितने टोटल फैक्टर है आप टोटल फैक्टर लीजिए, उसको 2 से डिवाइड कर दीजिए, तो आप बोलेंगे 120 की पावर जो है 8 वो हमारा आंसर होगा। तो आप आराम से बोल सकते हैं ऑप्शन नंबर सी जो आपका आंसर है 120 की पावर 8, ये आपका आंसर हो गया। प्रोडक्ट फैक्टर ऑफ 120 is 120 की पावर 8, ठीक है। चलो तो अगला देखते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन। चलो तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या बोल रहा है कि find the sum of the product of factor of 12 and 10। तो कह रहा है 12 के और 10 के आप पहले प्रोडक्ट निकाल लीजिए, प्रोडक्ट निकालने के बाद उनको आपस में ऐड कर दो। चलो थोड़ी सी मेहनत है, निकालते हैं। तो पहले 12 के क्या निकालना है हमें, 12 और 10 के गुणनखंडों के गुणनफल का योग बताना है। तो आप क्या करेंगे, 12 10 के पहले फैक्टर निकाल लो। तो 12 के जो फैक्टर आएंगे 3 गुणे 4, यानी इसको आप चाहो तो 3 इंटू 2 का स्क्वायर लिख सकते हो। तो इसके जो टोटल फैक्टर आ जाएंगे हमारे वो कितने आ जाएंगे, तो आप बोलेंगे पावर 1 है तो आप बढ़ा देंगे 2 हो जाएगा, और यहाँ पर अगर 3 है तो आप क्या करें, यहाँ 2 है तो आप कर देंगे 3। तो टोटल फैक्टर जो है हमारे वो कितने आ गए, तो आप बोलोगे यहाँ से फैक्टर आ गए 6। कितने आ गए, 6। तो आप बोलेंगे 12 का जो फैक्ट, मतलब 12 का जो फैक्टर, मतलब प्रोडक्ट फैक्टर जो आ रहा है, मतलब टोटल फैक्टर जो आ रहा है वो 6 आ रहा है। लेकिन आपको प्रोडक्ट चाहिए तो आप बोलोगे अगर 6 है तो 6 को रख के आप 2 से भाग कर देंगे तभी तो 12 की पावर 3, यानी कि ये आ जाएगा आपका 12 का प्रोडक्ट। 12 का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या, तो फैक्टर ऑफ प्रोडक्ट, यही तो पूछ रहा है, 12 और 10 के गुणनखंडों के गुणनफल का योग बताना है। तो जितने गुणनखंडे के पहले गुणनखंड कर लीजिए, दोनों के अलग अलग फैक्टर के मल्टीपल कर लो, फिर आप उसको आपस में ऐड कर दो। तो ये तो आ गया आपका 120 का।
ये आ गया 120 का, लेकिन एग्जामिनर पूछ रहा है 10 का ही बता दीजिए। तो 10 को अगर आप चाहो तो क्या 2 × 5 नहीं लिख सकते? तो इसके जो टोटल फैक्टर आ जाएंगे वो कितने आ जाएंगे, तो आप बोलोगे इसके जो टोटल फैक्टर आएंगे वो 1 है तो 2 हो जाएगा, 1 है तो 2 हो जाएगा, कितना आ जाएगा 4। तो आप आराम से बोल सकते हैं कि 10 की पावर जो यहाँ पे दिया है 4, मतलब फैक्टर जो 4 आ रहे हैं, इसके प्रोडक्ट निकालने, 10 के फैक्टर प्रोडक्ट निकालने हैं, तो फैक्टर टोटल 4 रखिए, 2 से आप काट दीजिए तो 10 का आप स्क्वायर बोलोगे, तो ये कितना आ गया 100 आ गया। और ये कितना आ गया तो 12 का क्यूब, तो 12 क्यूब होता है 1728। तो एग्जामिनर क्या कह रहा है ना कि दोनों के जो आप प्रोडक्ट फैक्टर निकाल लो फिर दोनों को जोड़ दो। हमने कहा भैया 12 के प्रोडक्ट फैक्टर आए 1728, 10 के जो प्रोडक्ट फैक्टर आए वो 100 आए, अगर इन दोनों को हम जोड़ देते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा 1828। कितना आ जाएगा 1828। तो ऑप्शन नंबर 1 जो आपका आंसर हो जाएगा 1828, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो गया, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। चलो तो आपको बताना है यहाँ पे find the number of factor of 200। Same भाई क्वेश्चन है, आराम से 200 के फैक्टर कितने होंगे आप जल्दी जल्दी निकाल लो। प्रीवियस क्वेश्चन है, एक बार दोबारा आ गया मैं निकाल दे रहा हूँ। तो 100 इंटू 2, तो 2 का स्क्वायर इंटू 5 का स्क्वायर इंटू 2, 2 की पावर 1। तो आप बोलोगे 2 की पावर 3 आया, 5 की पावर 2 आया, तो आप आराम से फैक्टर अगर 3 है तो आप 4 कर लोगे, अगर 2 है तो आप 3 कर लोगे। ऐसे टोटल फैक्टर कितने आ जाएंगे 12। तो ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलो ये तो पहले भी करा चुका हूँ, दोबारा आ गया तो कोई बात नहीं। चलो तो आपको क्या करना है, यहाँ पे फिर बताना है आंसर, ठीक है। हर क्वेश्चन अपने आप में अलग है तो समझने की कोशिश करें आप। चलो चलो तो एग्जामिनर ये पूछ रहा है कि भैया ऐसा है 1 और 154 को छोड़कर 544 के भाजक की संख्या ज्ञात करिए। मतलब 1 और 51 और 544 के, मतलब 544 के फैक्टर निकालने हैं 1 और 544 को छोड़कर। तो 544 के जो फैक्टर आएंगे वो कितने आएंगे, तो आप बोलोगे 17 इंटू 32 में टूट जाएगा। 17 आप वैसे ही रहने दो, 32 को अगर आप चाहो तो 32 को आप क्या लिख सकते हो, 2 की पावर 5। कैसे, इससे पहले भी क्वेश्चन में बता चुका हूँ, आप देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो तो अगर हम यहाँ से टोटल फैक्टर निकालें, टोटल फैक्टर ही तो एग्जामिनर पूछ रहा है एक और इंडिविजुअल खुद को छोड़कर। चलो तो आप बोलोगे 1 है तो 2 ले लेंगे, 5 है तो 6 ले लेंगे, टोटल फैक्टर कितने आ जाएंगे 12। लेकिन कह रहा है कि 544 के जो फैक्टर होंगे, हमने कहा 1 भी होंगे, बीच में बहुत आएंगे और लास्ट में 544 भी होंगे। तो कहने वाले एग्जामिनर कह रहा है आपसे कि आप जो है 1 को और इसको छोड़ दो, तो आप बोलोगे टोटल फैक्टर 12 आए, अगर 1 को और 544 को छोड़ देंगे तो ऐसे फैक्टर कितने बचेंगे आपके, आप बोलोगे सर 10 बचेगा। तो आपके आंसर जो हो जाएंगे डी ऑप्शन हो जाएगा, आंसर आपके हो जाएंगे 10। तो फिलहाल आपको अच्छे समझ में आ रहा होगा, ठीक है। चलिए और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है।
चलिए आज की सीरीज़ का लास्ट रहेगा और इसको आराम से जाके घर पे देखिएगा, आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। बाकी बचे हुए जो कंटेंट है मैं बाद में दूंगा आपको अच्छे से, ठीक है। चलो धीरे धीरे करके हम देते रहेंगे और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे थोड़ा सा हाई लेवल क्वेश्चन लाकर अच्छे से, ठीक है। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को अच्छे से। चलो, find the number of factor of 200, और ये वाला भी हम करा ही चुके हैं, ठीक है। तो 12 जो 12 आया था आपका, बार बार वही चीज़ आ रहा है। चलो।